हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
Reliance Capital Limited company को क्वार्टर फोर में या कहें रिसेंटली आए क्वार्टर रिजल्ट्स में 1664 करोड़ का लॉस उठाना पड़ा, लेकिन कंपनी की सेल्स में हमें एकदम से काफ़ी उछाल देखने को मिला। इस बार सेल्स 5163 करोड़ की हुई। अदर इनकम की बात करें तो कंपनी ने 39 करोड़ की अदर इनकम जनरेट की। जैसा आप सभी जानते ही हैं, रिलायंस कैपिटल एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। वैसे Anil अंबानी 2021 एंड तक डेट फ्री होने का दावा करते हैं, लेकिन इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि लेंडर्स ने एनसीएलटी में जो दावा किया उसके अकॉर्डिंग रिलायंस इंफ्राटेल पर 12,600 करोड़, रिलायंस टेलीकॉम पर 24,000 करोड़, आरकॉम पर 49,000 करोड़ का बकाया है, जबकि रिलायंस कम्युनिकेशन के अकॉर्डिंग ग्रुप पर सिर्फ 26,000 करोड़ का ही डेट है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रोमोटर्स की सिर्फ 1.51% होल्डिंग्स हैं, जिसमें से pledge as percentage of promoter share 3.42% है। साथ ही डीआईआई होल्डिंग्स में एलआईसी ऑफ इंडिया की 2.98% होल्डिंग्स हैं। 52 वीक रेंज में इस कंपनी का शेयर हाई 14.35 और लो 5.95 रहा। देखना होगा क्या अनिल अंबानी अपने कर्ज के बोझ को कम करते हैं या नहीं, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है और कुछ नहीं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.